नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
माननीय राज्यपाल श्री सी.पी. राधाकृष्णन ने राष्ट्रीय कृषि उच्चतर प्रसंस्करण संस्थान नामकुम द्वारा तोरपा खूंटी में आयोजित पूर्वी क्षेत्र कृषि मेला 2024 के समापन समारोह को संबोधित करते हुए कहा कि भगवान बिरसा मुंडा जी की धरती पर आयोजित यह किसान मेला किसानों के हित में किया गया एक उल्लेखनीय पहल है। इस मेले में किसानों को नई कृषि तकनीकों के साथ-साथ आधुनिक कृषि पद्धति और उन्नत ऑर्गेनिक फार्मिंग का प्रशिक्षण प्राप्त हुआ और विभिन्न स्थलों से आए प्रगतिशील किसानों ने अपना अनुभव भी साझा किया। इससे निश्चित ही उनकी उत्पादकता के साथ-साथ आमदनी भी बढ़ेगी। राज्यपाल महोदय ने कहा कि माननीय प्रधानमंत्री जी ने किसानों के कल्याण के लिए पीएम किसान सम्मान निधि योजना और प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना शुरू की। उन्होंने 15 नवंबर 2023 को जनजाति गौरव दिवस मनाने का निर्णय लिया। उन्होंने कहा कि माननीय मंत्री श्री अर्जुन मुंडा जी के कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री का भार ग्रहण करने से पूर्वी क्षेत्र के किसान जागरूक होंगे और इस क्षेत्र के जलवायु के अनुसार कृषि को बढ़ावा मिलेगा। उन्होंने कहा कि यहाँ के मिट्टी के लिए कौन सा फसल श्रेयस्कर है, इसकी जानकारी किसानों को मिलेगी। इससे कृषि क्षेत्र में क्रांतिकारी बदलाव आ सकता है। उन्होंने किसानों को कृषि के साथ-साथ आय के अन्य वैकल्पिक स्रोतों यथा बागवानी, सब्जी उत्पादन, फूल उत्पादन, बकरी पालन, गौ पालन इत्यादि अपनाने का भी आह्वान किया। राज्यपाल महोदय ने कहा कि यह किसान मेला किसानों के लिए वरदान साबित होगा और वे उन्नत कृषि हेतु प्रेरित होंगे। उन्होंने इस अवसर पर किसानों को सम्मानित किया एवं शुभकामनाएं देते हुए कहा, अन्नदाता सुखी भव।
बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।